नमस्कार दोस्तों, थ्रिलेट ट्यूब में आपका स्वागत है आज के कहानी कुछ हटके है हमारी यूजल कहानियों से क्योंकि ये केरला का अर्बन लेजन्ड पे आधारित है केरला का कुछ most haunted places का एक एक करके detailed analysis होगा हमारी आज की और आने वाले videos में तो अगर आप एक enthusiast traveler हो जो केरला का सौन्देरे के साथ साथ उसके haunted places का भी thrilling लुप्ट उठाना चाते हो तो हमारी चैनल Thriller Tube को subscribe कर लीजे और बने रहे हमारी चैनल के साथ हर हफ़ते शनिवर के सारे तीन बजे तो आज की खानी है बौन अकार्ड पंगलो की केरला अपना हड़ी भड़ी सुन्दर था इतना फैला दिया था त्रिवंदम की इस 50 किलोमेटर दूर अवस्दित लोकेशन पे कि ड्यूरिंग दे ब्रिटिश एरा कई ब्रिटिशेस आए यहाँ पर रहने के लिए इनी में से है हमारी आज की कहानी के मूखे पातर डेन्वा की फैमिली जो रहते थे 25 जीवी बंगलो यानी बौन अकार्ड बंगलो में कहा जाता है कि डेन्वा के माता पिता में बहुत प्यार था और डेन्वा भी एक बहुत ही खुश मिजाज लरका था हर कोई उससे बहुत प्यार करता था पर एक दिन यू हुआ कि डेन्वा कोई बिमारी से अपना पेट पकल यार उसी में कुछ दिन और बाद अपना दम तोर दिया शोक में डूबा माता पिता ये दुख बरदाश नहीं कर पाया और भीटे की मोद के कुछी दिनों बाद सब को छोड़ चाड़के लंडन शिफ्ट हो गया और यहीं से सुरू हुआ पैरानॉर्मल एक्टिविटी इन बौन अकार्ट बंगलो लोकल स्थानियों का कहना है कि कई बार रात के समय इस बंगलो में रोशनी दिखाई देता है जबकि ये बंगलो बिल्कुल ही डेजर्टेड है और इलेक्ट्रिसिटी वेरिंग का तो इस बंगलो में कोई नामों निशान नहीं है किसी किसी का तो ये भी कहना है कि उन लोगों ने एक छोटा सा शरीर को कपड़ा ओड़े हवा में तेरते हुए दिखा है इस बंगलों के प्रेमिसस में बात ही तो ऐसा भी उड़ता है कि रात को बंगलों से बच्चे की चीख सुनाई देता है और चीजे गिरने की आवाज कई तो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ दावा करते है कि उन्होंने बंगले के शीशे में अचानक से एक बच्चे का आखड़िती देखाए जो पलक जपकते ही गायब हो जाता है वेरस पैरेनॉर्मल इंवेस्टिकेटर्स इन सब दावों को नकार देता है ये कहके कि ये बंगलो जिस लोकेशन पे स्थित है वहाँ शाम होते ही कोहरा जम जाता है इतना कोहरा की रास्ता भी ठीक से दिखाए नहीं देता है जाहिर है सुनसान बंगलो उसका डर, कोहरा सब एक साथ इनसान के दिमाग में खेल खेलता है और कहानिया बहार आता है क्या सच है? क्या जूट? हाँ मैं नहीं पता पर अगर आप गुगल करोगे तो बॉन अकार्ड बंगलो या 25 जीवी बंगलो का नाम जरूर दिखाए देगा आपको आपका क्या कहना? इस पे कॉमेंट्स में लिखिएगा जरूर और साथ ही साथ मेंशन भी कर दीजिएगा कि अगर आपको मौका मिला एक बार बॉन अकार्ड बंगलो में एक ट्रिप करने का तो क्या हूँ आप करना पसंद करेंगी?